अस्सलाम उलेकम दोस्तों वेलकम आपको मेरे चैनल कुकिंग सेलिब्रेशन में दोस्तों मसर चावल के इसको पसांद नहीं होते हैं आज मैं उसी की रेस्पी लेकर आ गई हूँ एक किलो का मैंने मसरु का पैकट लिया था दो प्यालिया भर के मैंने मसर की ले ली हैं हमारे मैं इसे इसलिए भिगूँगी के इपकाम टाइम लेंगे फिर गलने में साथ ही हम मसाले की त्यारी करेंगे इनको बॉयल करते वक जिन चीज़ों को मैं एड़ करूँगी वो गोर से देख लें आप मैंने पांचे साथ जो है वो तर्मियाने साइस के प्याज लिया है एक बड़े साइस का टमाटर लिया है दो सबस मिर्चे और काफी सारा लसन लसन मुझे बहुत पसंदा है मेरे गरवालों को भी तो आपका जितना दिल करें आप एड़ कर सकते हैं ये चीजें सारी लेकर अच्छे से दोकर हम इन तमाम सबजें को रेड़ी कर लेंगे बड़े बड़े स्लाइस में हम इन तमाम जो वेजिस हमने लिए हैं इनको काट लेंगे अब हम मसर को बॉयल करने की त्यारी करेंगे मैं हंडिया में ही मसर गलाती हूँ क्योंकि यह easily पूने हैं या एक गेंटे में अच्छे से easily गाल जाते हैं मुझे समझ नहीं आती मैंने बहुत सारी वीडियो में देखा था कि यह कुकर में बना रहे होते हैं यह तो बहुत ही जल्दी गाल जाते हैं लहाज ऐसे कुकर में बनाने की जरूरत नहीं है छोटी बचिगा है जो यूनि में कॉलेज में स्कूल में जाती है वो अपनी मा से पुछें क्योंकि मा जा है वो बहुत बड़ी नेमत होती है मैं आपको रेस्पिस बताती हूं लेकिन जो अपने नमक मिर्च है वो अपनी मर्ज़ी से आपने आगे पीछे करना है अपनी कौन्टी के मताबिक जितनी आप चीज बना रहे हैं तो आप अपनी बड़ी बहन से या माँ से पुछें क्योंकि अंदाजे उनको अच्छे होते हैं जो लेडीज होती हैं जो बनाती रहती हैं अपनी अंदाजा होता है मैंने इसमें टू एंड हाफ टीस्पून साल्ट एंड हाफ टीस्पून हल्दी सादे हम दो से तीन जस्ट मसाले डाले हैं और पानी एड़ करके हम इसे पकने के लिए रख देंगे पानी इसमें ज़्यादा कमनी डालेंगे क्योंके फूलेंगे तो इन्हें पानी चाहिए शुरू में हम ज़्यादा आँच पे तेज करके तो इसको जोश दलाएंगे जब सालन को जोश आजाए तो उसके बाद कम आँच करके मीडियम फ्लेम पर थोड़ी सी लो फ्लेम पर हम इसे पकाएंगे और यह जो प्याज और लसन खड़ा नजर आ रहा है ना इसको हम चमचे से ना मैं किनारे पे लगाए कि ना तो इसको देखना मैं कैसे आपको बताती हूं इसको कैसे पीसना है यह भी कोई मसला नहीं है तो इस तरह से इसको पीस के हम इसको खतम कर सकते हैं बार-बार हम हलाई जाएंगे ताके सालन नीचे नहीं लगे और जितना आपको टेक्ष्चर चाहिए उतना आप रखें आपको ज़्यादा पतले चाहिए तो आप ज़्यादा रखें अगर आपने वैसे भी जब ये ठंडे हो जाएंगे ना तो ये वैसे भी गाड़े हो जाते हैं तो मैंने इतना कि इसका टेक्ष्चर रखा है अब इसका हम तुटके की त्यारी करेंगे तुटके के लिए मैंने 1-4 टी स्पून अजवाइन लेकर और 1 टेबल स्पून जीरा और सुका धनिया के पाउडर और सबस धनिया लेंगे देर सारा ब्रीक ब्रीक कटा हुआ प्याज और लसन और एक टमाटर लेंगे यह सारी चीज़े लेंगे हम तुटके के लिए बहुत ही जबर्दस इसका हम तुटका लगाएंगे इस तरह का तुटका आपने पहले कम ही देखा होगा जिन दालों को तुटका लगता है न तो तुटका ही जो है वो सालन की जान होती है तो हम बड़ा ही कमाल का तुड़का लगाएंगे तुड़का लगाने के लिए मैंने ओयल का इस्तमाल नहीं किया देसीगी का इस्तमाल किया है उसका जो कंबिनेशन है वो इसमें बड़ा कमाल का आता है टेस्ट जो है तो आपके पास भी अगर गी है या देसी गी है फिर तो बहुत इची बात है आप भी उसी का इस्तमाल करें प्रूटके के लिए सारी चीज़े पहले ही रेडी कर लेंगे और फ्लेम जो है वो बिलकुल लो रखेंगे हाई फ्लेम नहीं होने देंगे ना मीडियम होने देंगे लसन को और प्यास को देसीगी के अंदर एड़ करेंगे और लो फ्लेम पर इसको ब्राउन होने के लिए छोड़ देंगे और थोड़ी थोड़ी देर पात हलाते जाएंगे प्याराअस हमआरा इतना खुबसरत गोल्डन कलर हो चुका है जैसे पकोरों का होता है बस यहां तक की इसका गोल्डन कलर करेंगे इस से ब्राउनी होने देंगे चीज़ें हम पहले से रेड़ी करके रखेंगे ताकि स्टेप पर हम जल्दी जल्दी से एड़ करी जाएं टरमाटर यहां पर हम एड़ करेंगे सुका धनिया, जीरा और अजवाइन एड़ करेंगे उसको भी हलका सा मिक्स करके साथ ही हम धनिया डाल देंगे अगर आपकी आँच जादा तेज है या आपकी चीज़े रेडी नहीं है या आपका प्याज और रसन जाल रहा है तो आप इसको तुड़के को उठा भी सकते हैं चुले के उपर से लेकिन इसको जलाईएगा मत बस इस तरह से अंदर जल्दी जल्दी से सारी चीज़े डाल द धनिये को हम तुड़के के अंदर जाधनी पकाएंगे फिर वो शलिंग हो जाएगा जैसे हमने धनिया डाला हलका सा मिक्स किया और फोरण से हम अपने मसरों के उपर डाल देंगे अच्छे से तुड़के को डालके डालके अंदर मिक्स करके इसको हम 10 मिनट के लिए ढखकर पकाएंगे साथ ही में चावल भी बॉयल का रही थी बच्चों की फरमाईश होती है कि हमने ममा डाल चावल खाने मसरों के साथ हमारे गड़ में चावल लाजमी बनते हैं तो अगर आपके जो नमक मी जो है वो आपका कम है ना तो आप तुड़के में एड़ करके तो अंद मसर डाल कर इसको इंजॉय करें वीडियोज को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें शेयर करें और हाँ सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आपको मेरी वीडियोज अच्छी लाग रही है तो कॉमेंट में मुझे जरूर बताईएगा मैं जब भी मसर चावल बनाती हूं तो इसके साथ मैं सैलेड जरूर बनाती हूं अगर जिन्होंने नहीं कभी ट्राइ किया तो वो मेरे कहने पे एक दफ़ा जरूर ट्राइ करें ब्रीक ब्रीक मैं जो सैलेड है उसके अंदर खीरा, टमाटर, बंधगोबी थोड़ा बहुत प्यास, लीमू, और थोड़ा सा पदीना और साल्ट की सिंपल सी थोड़ी सी वेजीज़ आप एड़ करके साथ इसके अगर लेंगे तो वो ज़्यादा आपको टेस्ट जो है वो अच्छा लेगेगा फिर लोट कराओंगी एक नई मज़ेदार रेस्पी के साथ तब तक के लिए अलाह आफिज